Hello friends, welcome back to again our YouTube channel. आज आपके लिए लेकर आए हैं फुल घेर umbrella palazzo का वीडियो। कटिंग और स्टिचिंग पूरा वीडियो इसी में होने वाला है, तो इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा क्योंकि आप सभी के लिए बहुत ही बेनिफिशियल रहेगी। शुरुआत करते हैं हम इसकी कटिंग से। कटिंग के लिए हमने थ्री मीटर फैब्रिक लिया हुआ है। Two point seven five metre तक में भी आसानी से बन सकता है। तो जो भी आपका फैब्रिक है उसको आपको इस तरह से पहले डबल फोल्ड कर लेना है। देखिए ये डबल फोल्ड है यहाँ पर। अच्छे से सभी कॉर्नर्स को मिला दीजिए। अब इसको आपको एक कॉर्नर उठाना है, कोई भी एक कॉर्नर उठा सकते हो और इसको इस तरह से रख देना है। अच्छे से इसको इस तरह से रख देंगे। अब हम मार्किंग शुरू करेंगे। सबसे पहले हिप के लिए मार्किंग करेंगे। हमारे यहाँ हिप का मेजरमेंट है वो है थर्टी टू इंच। हिप के अकॉर्डिंग लेना है तो थर्टी टू इंच है, तो उसमें आठ इंच आपको ऐड करनी है लूजिंग, यानी कि फोर्टी इंच, और फोर्टी का वन फोर्थ आपको लेना है, यानी कि दस इंच हमारा यहाँ पर हो जाएगा। तो यहाँ पर ये दस इंच है। यहाँ पर सीधी मार्किंग करेंगे सबसे पहले। अब ऊपर वाले कॉर्नर से दोनों ही साइड मेजर करेंगे। यहाँ पर ये है ट्वेल्व इंच, तो यहाँ पर भी आपका ट्वेल्व इंच ही होना चाहिए। तो यहाँ पर ट्वेल्व इंच पर मार्क कर लेंगे। अब इसमें हल्का राउंड डालेंगे इस तरह से, तो ये फिर से हमारा दस इंच अप्रोक्सी रेडी हो जाएगा। तो इस तरह से आपको इसकी यहाँ से कटिंग करनी है। मार्क कर लिया है। अब बात करते हैं इसकी लंबाई की। तो लंबाई में ऊपर हमारा देखिए यहाँ पर ये टेन इंच ही हमारा जो है राउंड में हो जाएगा, तो सिर्फ वैसे ही हो जाएगा जैसे हमने स्टार्टिंग में मार्क किया था। अब बात करते हैं इसकी लंबाई की। तो ऊपर वन पॉइंट फाइव इंच में हमारी बेल्ट आ जाएगी जो हम अलग से डालेंगे। तो इससे नीचे हमें जितना आपको प्लाजो रेडी करना है उतना ही मार्क कर लेंगे, क्योंकि एक इंच हमारा नीचे से फोल्ड होगा और आधा इंच हमारा ऊपर बेल्ट में फोल्ड हो जाएगा। वो बेल्ट की जगह ही हमारा वो एडजस्ट हो जाएगा। तो इसलिए जितना भी रेडी करना है उस पर मार्किंग कर लेंगे। यहाँ मुझे थर्टी फाइव इंच रेडी करना है तो मैंने वहाँ पर थर्टी फाइव पर मार्किंग कर ली है। इसी तरह से दूसरी वाली साइड भी आपको थर्टी फाइव पर ही मार्किंग कर लेनी है। नीचे वाली साइड इसमें हल्का हम जोड़ डालेंगे, क्योंकि पूरी लेंथ फुल घेर में हमें हल्का सा जोड़ डालना पड़ता है। अगर कम घेर का बना रहे तो उसमें आप इजीली बना सकते हो। यहाँ पर थर्टी फाइव इंच पर मार्क कर देंगे। अब यहाँ बीच में से भी थर्टी फाइव इंच पर मार्क करेंगे, यहाँ से भी थर्टी फाइव इंच पर, यहाँ पर भी थर्टी फाइव पर मार्क कर देंगे। अब सभी सभी मार्किंग्स को मिला देंगे।
इस तरह से सभी मार्किंग को मिलाएंगे तो इस तरह से हमारा कर्व बन जाएगा। अब जो बीच साइड से आपका प्लाजो जिसे ज़मीन को ना छुए, लंबा ना हो, क्योंकि तिरछी साइड है, तो इसलिए यहाँ से मैं आधा कट इंच और एक्स्ट्रा कट कर रही हूँ इसकी लंबाई में से ही। जब आप इसको सिलोगे तो इतना ही रेडी होगा जितना आपका ये दूसरी साइड से है, क्योंकि ये तिरछी साइड है। अब यहाँ पर मार्किंग करेंगे आसन के लिए, तो देखिए यहाँ पर दस इंच था हमारा, तो यहाँ पर भी इसे आधा इंच ज़्यादा हमें लेना है। ऊपर वन पॉइंट फाइव इंच हमारी बेल्ट आ जाएगी, तो यहाँ पर हमको टेन पॉइंट फाइव इंच पर मार्किंग कर लेनी है। तो यहाँ पर मार्किंग कर लेते हैं टेन पॉइंट फाइव इंच पर। इसके साथ ही यहाँ पर कर्व के लिए मैं मार्क कर रही हूँ टू इंच पर। ज़्यादा बड़े साइज़ की हिप है तो ढाई से तीन इंच पर की मार्किंग कर सकते हैं। इसको इस तरह से यहाँ पर मिला दीजिए और यहाँ पर हल्की सी शेप डाल देंगे। अब यहाँ से जहाँ से भी हमने मार्किंग की है इसको कट कर लेना है। तो चलिए इसको कट करते हैं। सबसे पहले नीचे वाली साइड से कट कर लेते हैं, अपने घेर वाली साइड से। जो ऊपर मार्किंग की थी हमने इसको भी अच्छे से कट कर देना है। साइड में से फोल्ड है तो उसको भी कट करेंगे। यहाँ पर सभी तरफ से हमारी कटिंग हो चुकी है। तो ये हमारा प्लाजो था, नीचे वाला पोर्शन कट हो चुका है। बेल्ट वाला पोर्शन हम इसको सिलते टाइम ही लगाएंगे। नीचे वाले में हमें जोड़ डालना है, तो उसके लिए जो नीचे हमारा फैब्रिक बचा हुआ था उसमें से ही मैं निकाल लेती हूँ। इस तरह से ये दो पार्ट्स ही निकलेंगे और दोनों ही ये पीछे वाली साइड आपके आने चाहिए। इस तरह से इसको रख देंगे, ओवरलैप कर देंगे क्योंकि आधा इंच हमारा इसमें सिलाई में चला जाएगा। अब इसमें शेप डालकर इसको कट कर देंगे। देखिए पूरी कटिंग हमारी हो चुकी है। ये इस तरह से आपको रखकर सिलाई करनी है, दूसरे वाला भी इस तरह से रखकर आपको सिलाई करनी है। तो चलिए करते हैं अब इसकी स्टिचिंग। स्टिचिंग के लिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं इन्हीं दो से पोर्शन से। इसको इस तरह से रखेंगे और सिलाई लगा देंगे। सेम वे में जो दूसरे वाली साइड है उसमें भी आपको इसी तरह से सिलाई लगा देनी है।
सिलाई लगाने के बाद ये दोनों ही पोर्शन देखिए पीछे वाली साइड आने चाहिए, तो इस तरह से आपके पोर्शन आ जाएंगे। अब हमें जो हमारा क्रोच एरिया यानी कि आसन वाला हिस्सा उसको जोड़ना है। तो उसके लिए आपको एक बात ध्यान रखनी होगी, ये भी हमारा क्रोच एरिया है, इन दोनों को ही हमें सिलाई लगानी है। इसके लिए आपकी जो दोनों साइड हैं इस तरह से आनी चाहिए और यहाँ से हम सिलाई लगाना शुरू करेंगे। सबसे पहले हमें सिंगल सिलाई लगानी होगी, आधा इंच का मार्जिन रखते हुए इस पूरी सिलाई को लगा देंगे। अब जो राउंड वाली साइड है यहाँ पर छोटे छोटे कट लगा देंगे ताकि हमें इसको मोड़ने में आसानी रहे। एक बार इसको फोल्ड करके यहाँ पर इसको डबल फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे। अगर आप यहाँ पर इंटरलॉक करवा रहे हैं तो इसकी सिलाई की आपको ज़रूरत नहीं है, अदरवाइज ये सिलाई आप लगाएंगे तो अच्छा रहेगा। तो इस तरह से हमने दोनों ही क्रोच एरिया को जो है ज्वाइन कर लिया है। अब ऊपर बेल्ट के लिए कटिंग करते हैं। तो सबसे पहले बेल्ट के देखिए आपके मेजरमेंट लीजिए। तो यहाँ से हमने दस इंच था हमारा, तो ये टोटल हमारा ट्वेंटी इंच यहाँ पर हो जाएगा ऑलमोस्ट, क्योंकि राउंड में है तो हल्का ही खींचेगा। तो ट्वेंटी इंच हमारा हमारा है ये। तो इसके लिए आपको अगर सिंगल जोड़ आप लगा रहे हो बेल्ट में तो आधा इंच ज़्यादा ले लीजिए, अगर डबल लगा रहे हो तो एक इंच ज़्यादा ले लीजिए। तो साइड में से जो हमारा फैब्रिक बचा हुआ था इसी को हम बेल्ट के लिए यूज करेंगे। फोर इंच आपको बेल्ट की जो चौड़ाई है उसको रखना है। तो यहाँ पर फोर फोर इंच पर हमें मार्किंग कर लेनी है और इसकी लंबाई बीस इंच रेडी करनी थी तो इक्कीस यहाँ पर ले लेते हैं, ट्वेंटी वन, क्योंकि हाफ इंच दोनों साइड से चला जाएगा। इस तरह से मार्किंग कर दी है। अब जहाँ से हमने मार्किंग की है इसको कट कर दीजिए। अब जो दोनों ही जोड़ वाली साइड हैं सबसे पहले इनको ज्वाइन करना है। इस तरह से एक सिलाई लगाएंगे और फिर से इसको दो सिलाई के साथ जोड़ देंगे। अब सेम वे में तो दूसरी वाली है उसको भी रेडी कर लीजिए। बेल्ट हमारी रेडी हो चुकी है। चलिए इसको अपने प्लाजो के साथ अटैच करते हैं। तो इस तरह से आपको इसको रखना है, फिर ये डबल फोल्ड हो जाएगी। तो यहाँ से सिलाई लगाना शुरू करेंगे। आधा आधा इंच का मार्जिन रखते हुए पूरे में सिलाई लगा लेनी है। ध्यान रखना है जो प्लाजो वाला पोर्शन है वो हल्का राउंड में है तो उसको खींचना नहीं है ज़्यादा, बिल्कुल हल्के हाथ से दोनों को लेकर चलना है और पूरे में सिलाई लगा देनी है।
ये सिलाई हमने लगा ली है। अब इसको इस तरह से फोल्ड करके सिलाई लगा देंगे। इसके बाद हम इसमें इलास्टिक डालेंगे। यहाँ पर छोटा सा पोर्शन छोड़ देंगे ताकि इसमें से हम इलास्टिक को पास कर सकें। इसको इस तरह से डबल फोल्ड करना है और पूरे में आपको सिलाई लगा देनी है। ये सिलाई भी हमने लगा ली है। अब छोटा सा पोर्शन हमने यहाँ पर छोड़ दिया है जिसमें से हम इलास्टिक को पास कर सकें। धागे को कट कर लीजिए। चलिए अब इलास्टिक के लिए मार्किंग करते हैं। तो इलास्टिक हमारे देखिए यहाँ पर जो हिप थी वो थी थर्टी टू इंच, तो इसे दस इंच कम यानी कि ट्वेंटी टू इंच यहाँ पर हमें इलास्टिक लेनी है। तो इस तरह से ट्वेंटी टू इंच लेनी है। हर साइज़ के लिए आपको ऐसे ही करना है। यहाँ पर ट्वेंटी टू इंच इसको मार्क करके कट कर लीजिए। अब इस इलास्टिक को डालने के लिए बहुत ही सिंपल मेथड है हमारे पास, चलिए उसको ट्राई करते हैं। एक आलपिन आपको लेनी है और इस तरह से इसमें से पास करके इसको बंद कर लीजिए। अब जो हमने छोड़ा हुआ था यहाँ पर इलास्टिक डालने के लिए, उसमें से इसको इस तरह से पास करेंगे। सेम ऐसे जैसे हम सलवार के अंदर नाड़ा डालते हैं उसी तरह से इसको मूव करते जाएंगे आगे की तरफ और खींचते जाएंगे और पूरे में इसको इसी तरह से डाल देंगे। धीरे धीरे हमने इसको पूरे में डाल दिया है। दूसरे एंड पर हम पहुंच गए हैं। तो अब आपको क्या करना है, जो आलपिन हमने ली थी इसको ओपन करना है। ओपन करके इसको दूसरी वाली साइड लगा दीजिए इस तरह से और पूरी को खींच लीजिए।
पूरी इलास्टिक को आपको इसमें अच्छे से एडजस्ट कर देना है ताकि कहीं पर भी ज़्यादा या कम फैब्रिक जो है ना रहे। ज़्यादा इकट्ठा फैब्रिक हो तो उसको भी इक्वल इसको करके और जो हमारे आलपिन थी इसको रिमूव कर देंगे और इस तरह से ओवरलैप करके इन इलास्टिक को आपको सील देना है। इस तरह से हम इसको डबल सिलाई करके सील देंगे।
ये देखिए, अब इसको आपको फिर से एक बार एडजस्ट करके जो हमारा ओपन रह गया था ये साइड, इसको अब सील देना है। इसके बाद हम जो बीच वाली सिलाई है वो लगाएंगे। तो हमने इसको भी यहाँ पर सील दिया है। धागे को कट कर लीजिए। देखिए अब ये आप इसको इतना भी रख सकते हो और चाहे तो बीच में से सिलाई भी लगा सकते हो। हम इसे बीच में से एक सिलाई लगाते हैं, आप अगर नहीं लगाना चाहे तो इसको यहाँ पर भी छोड़ सकते हो। तो इस तरह से इसको खींचेंगे एक हाथ से पीछे से और फिर इसमें सिलाई लगा देंगे। इस तरह से अगर आप इकट्ठा करेंगे फैब्रिक को तो इसको खींचना आसान हो जाएगा और ये ईजिली आपकी लग जाएगी। तो इसी तरह से खींचते जाएंगे और पूरे पोर्शन में आपको ये सिलाई लगा देनी है। मैं इसमें डबल सिलाई लगाती हूँ, आप चाहे तो सिंगल भी लगा सकते हैं। तो इसमें मैं एक साथ इसी के साथ साथ एक सिलाई और लगा दूँगी। तो इस तरह से ये हमारी इलास्टिक डल जाएगी। बहुत ही इजी था इसको लगाना। फिर भी आपको कोई भी प्रॉब्लम आई है इसकी स्टिचिंग रिलेटेड तो आप हमें कमेंट बॉक्स में आप अपने सवाल पूछ सकते हो। इसके अलावा हमने और भी सभी तरह के ड्रेसेस के ट्यूटोरियल डाले हुए हैं, सभी टाइप के प्लाजो, pant प्लाजो, अम्ब्रेला बिना जो जोड़ वाला नीचे और साथ में कम घेर वाला भी प्लाजो पैंट भी और साथ में प्लाजो पजामा भी, सभी के ट्यूटोरियल है। एक बार उनको भी आप चेक जरूर कर लीजिएगा। देखिए इलास्टिक को हमने डाल दिया है, बहुत ही अच्छे से यहाँ पर ये एडजस्ट हो गई है। तो चलिए अब करते हैं हमारा जो आसन यानी कि क्रोच एरिया वाली सिलाई है उसको। इसके लिए सबसे पहले आपको ये इस तरह से अपने दोनों ही आसन को मिला लेना है और ये श्योर कर लेना है कि जो ये साइड है दोनों ही इक्वल हैं। अगर इक्वल नहीं है तो इनको जो भी बड़ी है तो उनको कट कर दीजिए और यहाँ से आपको सिलाई लगा देनी है। करीबन एक से डेढ़ इंच का इस तरह से मार्जिन रखना है और पूरे में आपको सिलाई लगा देनी है। ध्यान रखिएगा जो ये आसन है ये आपस में मिलने चाहिए। इस तरह से देखिए मिला दिए हमने इनको अच्छे से और दूसरी तरफ भी सेम वे में हमें सिलाई लगा देनी है। अब आपको जो प्लाजो बीच में से उठता है तो उसके लिए भी आपको यहाँ पर सॉल्यूशन बताया जाएगा कि आपको क्या करना चाहिए। एक सिलाई हमने इसमें लगा दी है, इसी के ऊपर आपको डबल सिलाई लगानी है क्योंकि एक सिलाई का आपको नहीं छोड़ना, डबल लगाना है ताकि अच्छे से हमारा ये सिले। अब ये बीच में से उठे ना, उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर इस पोर्शन में इस तरह से कुटके लगा देने हैं क्योंकि कुटके लगाएंगे तो ये साइड अब अच्छे से स्ट्रेच हो सकती है, तो ये प्लाजो आपका बीच में से उठेगा नहीं। साइड से उठने वाली प्रॉब्लम भी हमने सोल्व कर दी है, साइड से जो हमारा प्लाजो नीचे की तरफ ज़मीन छूता है वो वाली प्रॉब्लम भी और बीच में से उठने वाली प्रॉब्लम भी। अब इसको आप बनाइए और हमें ज़रूर बताइएगा कमेंट में आपका प्लाजो कैसा बनकर तैयार हुआ। इस तरह से यहाँ दूसरी तरफ भी आपको ये कुटके लगा देने हैं। अगर आप इंटरलॉक करवाते हैं तो तब आप ये नहीं लगा सकते।
पूरे में आपको इस तरह से इनको लगा देना है। अब इसके बाद जो घेरे वाली साइड है सिर्फ वो हमारा फोल्ड करना रहता है, तो चलिए उसको भी अब हम फोल्ड कर लेते हैं। घेरे वाली साइड हम फोल्ड करना शुरू करेंगे। यहाँ से जो हमारा बीच वाला हिस्सा जहाँ से हमने सिलाई लगाई थी यहीं से हम इसको शुरू करेंगे। इस तरह से डबल फोल्ड आपको इसको करना है और सिलाई लगा देनी है। एक और टिप्स यहाँ पर देना चाहेंगे, कई बार आप ये सिलाई पूरी लगा भी देते हो घेरे में, फिर भी जो ज़मीन छूता है साइड में से आपका प्लाजो, तो उसके लिए आपको क्या करना चाहिए, जो हमारी ज़मीन को छूने वाली साइड है उसकी तरफ से थोड़ा सा इसको ज़्यादा फोल्ड कीजिए, इससे वो प्रॉब्लम भी आपकी दूर हो जाएगी। तो इस तरह से डबल फोल्ड करते हुए पूरे घेरे में हमको सिलाई लगा देनी है। ये एक घेरा हमने फोल्ड कर दिया है अच्छे से, ये देखिए कट कर दीजिए। एक घेरा हमारा यहाँ पर अच्छे से फोल्ड हो गया है, बहुत ही आसानी से हमने इसको फोल्ड कर दिया है। सेम वे में हमारा जो दूसरे वाला घेरा है उसको भी हमने तैयार कर दिया है। तो दोनों घेरे तैयार हो चुके हैं, प्लाजो पूरा सिलकर रेडी है। चलिए इसको देख लेते हैं। तो देखिए कितना अच्छा इसमें घेर बनकर तैयार हुआ है। सभी अच्छे से हमने घेरे को भी फोल्ड किया है, बहुत ही प्यारा लग रहा है ये। इस तरह के फैब्रिक्स में ही आप अपना प्लाजो ज़रूर बनाएं। साथ ही में जो साइड है देखिए, ये जोड़ वाली पीछे की तरफ आनी चाहिए दोनों ही। बहुत ही कम जोड़ आया है इसमें, इतना ज़्यादा शो नहीं होता है, बट आपको जो घेरा बनता है वो काफ़ी ज़्यादा बनता है और बिल्कुल स्कर्ट की तरह आपको इसमें लुक मिलता है। तो ऐसे ही और वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ऐसे ही बने रहिए। चलिए मिलते हैं नई वीडियो में। Bye bye, take care.